सर्वेभ्यो नमो नमः। नमस्कार। Saral Sanskrit Sugam Sanskrit में एक बार फिर से आपका स्वागत है और मैं हूं प्रतिभा दीक्षित। वरुण सूक्त जो कि ऋग्वेद के प्रथम मंडल का 25वां सूक्त है, ये पहले फर्स्ट ग्रेड के पाठ्यक्रम में सम्मिलित था, लेकिन अभी आरपीएससी के द्वारा जो नया सिलेबस जारी किया गया है सेकंड ग्रेड का, तो वरुण सूक्त को सेकंड ग्रेड में भी शामिल कर लिया गया है। हालांकि नाम से आपको सिलेबस के अंतर्गत कहीं भी वरुण सूक्त लिखा हुआ नहीं मिलेगा, लेकिन जो ये इसका नंबर है 1.25, ये सिलेबस में लिखा हुआ है। तो थोड़ा सा इसके विषय में कंफ्यूजन था, विद्यार्थी भी लगातार कमेंट कर रहे थे। मैंने जब पाठ्यक्रम परिवर्तन से संबंधित वीडियो बनाया तो उस वक्त मेरे भी ध्यान से ये सूक्त निकल गया। मैंने बताया था आपको कि केवल दो नए सूक्त सम्मिलित हुए हैं, विश्वदेवा और संज्ञान। इसके अतिरिक्त ये जो वरुण सूक्त है उसको भी पाठ्यक्रम में सम्मिलित किया गया है। तो सेकंड ग्रेड में, फर्स्ट ग्रेड में तो ये है ही हमारे पाठ्यक्रम में। इसके अतिरिक्त नेट जेआरएफ, असिस्टेंट प्रोफेसर, बहुत सारी प्रतियोगी परीक्षाओं में ये वरुण सूक्त सम्मिलित होता है। तो आज के इस वीडियो में हम वरुण सूक्त से संबंधित अध्ययन करेंगे।
तो वरुण सूक्त के कौन ऋषि हैं, कौन इसके देवता तो वरुण हैं, इसके अतिरिक्त इसमें कितने मंत्र हैं, किस छंद में मंत्र लिखे गए हैं और क्या वरुण देवता का स्वरूप बताया गया है, इन सभी विषयों की चर्चा इस वीडियो के अंतर्गत हम करेंगे। इससे पहले हम अग्नि सूक्त का अध्ययन कर चुके हैं, इंद्र सूक्त का अध्ययन कर चुके हैं, पुरुष सूक्त पढ़ चुके हैं और विष्णु सूक्त भी पढ़ चुके हैं। तो अगर आप उनमें से किसी भी सूक्त का अध्ययन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका लिंक है, आप RPSC 2nd Grade नामक प्लेलिस्ट से या फिर वैदिक साहित्य नामक प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। वरुण सूक्त के देवता वरुण हैं, तो ये तो निश्चित रूप से आपको पता होगा। इसके ऋषि के संबंध में बहुत बार प्रश्न पूछे जाते हैं कि वरुण सूक्त के ऋषि कौन हैं, तो वरुण सूक्त के ऋषि हैं सुनह शेप, इसे आपको याद रखना है। इसमें कुल 21 मंत्र हैं जिसके अंतर्गत वरुण देवता के स्तुति की गई है, वरुण देवता के स्वरूप को स्पष्ट किया गया है। तो गायत्री छंद के अंतर्गत ये सारे मंत्र वर्णित हैं। अब बात करें वरुण देवता के पर्यायवाचियों के विषय में, क्योंकि पर्यायवाची से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इनका जो प्रथम प्रसिद्ध पर्यायवाची है वो है क्षत्रश्रेयः। क्षत्रश्रेय का तात्पर्य क्या है? अर्थात ऐसे देव जो शासकीय शक्ति से शोभायमान होने वाले हैं, अर्थात जिनके पास नेतृत्व करने का गुण है, नेतृत्व शक्ति से जो युक्त है, शासकीय शक्ति से शोभायमान, तो ऐसे हो जाएंगे क्षत्रश्रेय। और ये कौन है? ये है वरुण देव। दूसरा इनका विशेषण प्राप्त होता है नरह, अर्थात जो नेता हैं, ऐसे हैं वरुण देव। तीसरा इनको उरुचक्षस भी कहा गया है। उरुचक्षस का क्या तात्पर्य है? जिनके बहुत सारे चक्षु हैं या जो सबको देख सकते हैं, जो सर्वदृष्टा हैं, त्रिकालदर्शी हैं या बहुदर्शनीय हैं, बहुत सारे लोगों के द्वारा देखे जाते हैं। तो उरुचक्षस जो विशेषण है इनका, इसको आपको याद रखना है वरुण देव के संबंध में। इसी से मिलते जुलते हमने दो विशेषण और पढ़े थे, उरुक्रम और उरुगाय। तो वो किसके संबंध में पढ़े थे ये आप कमेंट करके मुझे बताएंगे। और आपको उरुचक्षस को विशेषतः वरुण के संबंध में याद रखना है, क्योंकि विद्यार्थी वरुण और विष्णु इन दोनों में कंफ्यूज हो जाते हैं। दोनों हालांकि इनमें कोई समानताएं नहीं है, फिर भी नाम की समानता के कारण विद्यार्थी कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है उरुचक्षस ये विशेषण है वरुण देव का। अगला इनका विशेषण है धृतव्रत। धृतव्रत का क्या तात्पर्य है? धृतव्रत का तात्पर्य है ऐसे देव जिन्होंने व्रत या नियम को धारण कर रखा है। तो व्रत या नियम को धारण करने वाले देव कौन है? वो है वरुण देव। अब चूंकि धृतव्रत जो शब्द है ये यजमान के लिए भी प्रयुक्त हुआ है एक मंत्र के अंतर्गत, किंतु बहुत बार इसको वरुण देव के लिए प्रयुक्त किया गया है। तो धृतव्रत, उरुचक्षस, प्रजावतः, सुक्रतु, इस प्रकार के अगर आपसे विशेषण पूछे कौन है तो ये वरुण देव है। अगला है प्रजावतः। प्रजावतः का क्या तात्पर्य है? जो उत्पन्न होने वाली प्रजा से युक्त हैं, ऐसे देव कौन हैं? ऐसे देव हैं वरुण देव। इसके अतिरिक्त जो सुक्रतु है, सुक्रतु का तात्पर्य है जो श्रेष्ठ कर्मों को करने वाले हैं। इसके अतिरिक्त आदित्य अर्थात अदिति का पुत्र भी इनको कहा गया है। और अंतिम है मेधिर अर्थात मेधावी, इनको संबोधित किया गया है मेधिर के रूप में। तो इनके संबंध में ये जो विशेषण है आप कम से कम इन सभी को अच्छे से याद रखिए, क्योंकि इन्हीं से प्रश्न आपसे पूछा जाएगा कि नरः, उरुचक्षस, सुकृत, सुक्रतु, आदित्य ये किसके हैं विशेषण? तो ये है वरुण देव के विशेषण। अब बात करते हैं इनकी विशिष्टताओं के विषय में कि क्या इनकी विशेषताएं हैं, क्या ये कार्य करते हैं। तो देखिए वरुण देव का जो स्वरूप है उनको प्रसन्न करने के लिए स्तुति की गई है। शुनःशेप जो इसके ऋषि हैं वो लगातार इनको प्रसन्न करना चाहते हैं, क्योंकि एक तरह से वो वरुण देव से कुछ डरे हुए भी हैं, क्योंकि वरुण देव जो हैं वो विनाश करने वाले हैं लोगों का। तो ये अपनी स्तुतियों के द्वारा वरुण देव को प्रसन्न करना चाहते हैं और अनेक प्रकार की इनकी विशेषताएं बताते हैं। तो पहली क्या विशेषता है? जिस प्रकार रथ का स्वामी दूर से आए घोड़े को तृण आदि देकर प्रसन्न करता है, उसी प्रकार यजमान वरुण को स्तुतियों के द्वारा प्रसन्न करता है। अर्थात जैसे कोई घोड़ा किसी दूर यात्रा से आया है और वो थक गया है, तो उस घोड़े का जो रथी है वो घास आदि खिलाकर घोड़े को प्रसन्न करता है, उसी प्रकार जो यजमान है वो वरुण को स्तुतियों के द्वारा प्रसन्न करते हैं। तो इसका जो संस्कृत मंत्र है आप इसको याद रखें तो बेहतर होगा, क्योंकि हिंदी तो आपको आ गई, लेकिन कई बार विद्यार्थी ये जो संस्कृत है मंत्र, क्योंकि वैदिक संस्कृत जो है थोड़ी सी कठिन है तो वहाँ पर समझ नहीं पाता, इसलिए आप एक एक बार दो दो बार अगर इनको पढ़ते भी चलेंगे तो आप आराम से समझ पाएंगे। रथी अश्वम संदितम न ते मनः मणिकाय गीर्भि वीसीमभि। तो ये किसके विषय में है? ये कहा गया है वरुण देव को। इसके अतिरिक्त देखिए यहाँ पर इस मंत्र में, हालांकि एक ही मंत्र, इस सूक्त के अंतर्गत एक ही मंत्र में मित्र और वरुण का एक साथ नामोल्लेख किया गया है। स्पष्टतः मित्र नहीं कहा गया है, लेकिन ये विख्यात है वैदिक देवताओं में। मित्र और वरुण जो हैं वो युग्म देव के रूप में भी जाने जाते हैं, अर्थात दोनों साथ साथ रहते हैं, इस प्रकार की एक धारणा है। तो मित्र और वरुण एक ही हवि को प्राप्त करते हैं, तो मित्र के साथ या वरुण के साथ कौन से देवता हैं, इस प्रकार का कोई भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो आपको ध्यान रखना है मित्र और वरुण ये दोनों एक ही हवि को प्राप्त करते हैं। ये दोनों कौन दोनों? मित्र और वरुण, ये दोनों देव धृतव्रत और हवि प्रदाता, ऐसा यजमान जो हवि हविष्यान्य प्रदान करता है वरुण देव को और मित्र को। इसके अतिरिक्त जो धृतव्रत है, जिसने व्रत धारण कर रखा है, ऐसा यजमान, उनका कल्याण करते हैं ये दोनों। कौन दोनों? मित्र और वरुण। तो मित्र और वरुण एक ही हवि को प्राप्त करते हैं और ये धृतव्रत और हवि प्रदाता यजमान के कल्याण के प्रति कभी भी प्रमाद नहीं करते। तो इसकी जो संस्कृत मंत्र है वो है तदित्स समान समानम अशाते वेनंता न प्रयुच्छतः धृतव्रताय दाशुषे। इसके अतिरिक्त और कैसा स्वरूप है वरुण देव का? तो जो वरुण देव हैं वो आकाश मार्ग से उड़ने वाले पक्षियों के मार्ग को जानते हैं, समुद्र मार्ग से जाने वाली जो नाव इत्यादि हैं उनके मार्ग को भी जानते हैं। वरुण देव के संबंध में बहुत सारी चीज़ों का उल्लेख किया गया है कि वरुण देव सर्वज्ञाता हैं, तो वो बहुत सारी चीज़ों को जानते हैं। वो आकाश मार्ग से उड़ने वाले पक्षियों के मार्ग को भी जानते हैं, वो समुद्र मार्ग से जाने वाले नाव के मार्ग को भी जानते हैं। इसके अतिरिक्त वो जो चैत्र से और फागुन पर्यंत माह माह हैं, बारह माह, उनको जानते हैं। जो अधिमास है, तेरहवां मास, जो तीन चार वर्ष में कभी एक बार आता है, उसको भी जानते हैं। इसके अतिरिक्त अंतरिक्ष लोक में निवास करने वालों को जानते हैं। तो बहुत सारी बातें इनके विषय में कही गई है। वेदायुवीनाम पदम अंतरिक्षेण पतताम वेदनावह समुद्रियः। इसके अतिरिक्त वे बारह मास को एवं तेरहवें मास को, जो कि अधिमास होता है, मलमास होता है, उसको भी जानने वाले हैं। तो वेद मासो धृतव्रतो द्वादश प्रजावतः वेदा य उपजायते, जो उप, उप उत्पन्न होता है, बाद में प्रकट होता है अधिमास, तेरहवां मास, उसको भी जानने वाले हैं।
इसके अतिरिक्त और क्या क्या जानते हैं वरुण देव? तो विस्तृत दर्शनीय एवं वायु के मार्ग को, अंतरिक्ष लोक में अधिष्ठित तत्वों को, इन सभी को वरुण देव जानने वाले हैं। अर्थात वो वायु के मार्ग को भी जानते हैं और जो अंतरिक्ष लोक में निवास करते हैं देवता इत्यादि, उनको भी जानते हैं। वेदवातस्य वर्तनिमुरोरिषवस्य बृहतः वेदा ये अध्यासते। इस प्रकार से। इसके अतिरिक्त और किस प्रकार के स्वरूप वाले वरुण देव हैं? तो प्रजा के साम्राज्य की सिद्धि के लिए प्रजा में ही विद्यमान हो गए हैं, इस प्रकार के स्वरूप वाले वरुण देवता हैं। वरुण से ही ज्ञानी मनुष्य भूत और भविष्य के सभी आश्चर्यों का ज्ञान प्राप्त करता है। अर्थात किसी भी मनुष्य में वरुण की, वरुण देव की कृपा से ही ये क्षमता विकसित होती है कि वो जो कार्य हो चुके हैं और जो होने वाले हैं उन सभी आश्चर्यों का ज्ञान प्राप्त करता है। तो इसके विषय में जो ये पद्य है इसको भी आप याद रखिए, मंत्र को याद रखिए। अतो विश्वान अद्भुता चिकित्वाम अभिपश्यति। अतः इससे ही विश्व के अद्भुत आश्चर्यों का, भूत और भविष्य के आश्चर्यों का ज्ञान प्राप्त करता है ज्ञानी मनुष्य। और कैसा स्वरूप है वरुण देवता का? वरुण देवता से क्या प्रार्थना की गई है? तो वरुण देवता से सन्मार्ग की ओर ले जाने की तथा दीर्घायु के लिए प्रार्थना की गई है कि हे वरुण देव, हमें अच्छे मार्ग की ओर ले जाइए और हमें दीर्घ आयु प्रदान कीजिए। वरुण देव जो है वो अपने पुष्ट शरीर को स्वर्णमय कवच से ढके रहते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है, किसी भी तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है कि कौन से देव हैं जो अपने पुष्ट शरीर को हिरण्यमय कवच से ढके रहते हैं, तो वो है वरुण देव। या इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि वरुण देव अपने पुष्ट शरीर को किससे ढक कर रखते हैं, तो वो हो जाएगा हिरण्यमय कवच से। इसके अतिरिक्त वरुण देव से जो ईर्ष्या करने वाले लोग हैं या जो द्रोह द्रोह करने वाले लोग हैं वो डरते हैं, वो उनसे ईर्ष्या नहीं करते, द्रोह नहीं करते। न यम दीप्सन्ति दीप्सवो द्रुयाणो जनानाम। इसके अतिरिक्त वरुण ने ही अन्न को उत्पन्न किया है। ये वरुण देव के संबंध में बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसको आप याद रखिए। ये पूछा गया है और आगे भी पूछा जा सकता है। इस, इस विषय में आप थोड़े कंफ्यूज हो सकते हैं क्योंकि देखिए तीन चीज़ें हैं अन्न के विषय में। एक तो है अग्नि, उसमें हम अन्न डालते हैं, अग्नि देव को अर्पित करते हैं। जब हम यज्ञ करते हैं तो अग्नि के प्रति अन्न समर्पित करते हैं, हविष्यान्न समर्पित करते हैं। दूसरी बात हमने की थी पुरुष के संबंध में। पुरुष का क्या था?
पुरुष के विषय में कहा गया था यद अन्नेन अतिरोहति, ये अन्न के द्वारा बढ़ता है। और तीसरी अन्न के विषय में बात है वरुण देवता से संबंधित, वो क्या है कि वरुण ने ही अन्न को उत्पन्न किया है और हमारे उदरों में अन्न को पचाने की शक्ति भी वरुण देव ने ही उत्पन्न की है। तो अन्न को उत्पन्न करने वाले कौन हैं? वरुण देव। जबकि अन्न के द्वारा बढ़ने वाले कौन हैं? वो हो जाएंगे पुरुष। उत यो मानुषेष्वा यशश्चक्रे असाम्या अस्माकम उदरेष्वा, इस प्रकार से इसका संस्कृत मंत्र है, तो इन्हें भी आप देखते चलिए, नजर में रखते चलिए। अगली इनकी क्या विशेषता है, तो गोष्ठों को लक्ष्य करके सायंकाल के समय वहां जाने वाली गायों के समान मेरी, मेरी किसकी? शुनः शेप की, जो इसके मंत्र दृष्टा ऋषि हैं वो प्रार्थना कर रहे हैं वरुण देव से, वो संबोधित कर रहे हैं वरुण देव को और कहते हैं कि जिस प्रकार से सायंकाल के समय गायें गोष्ठों को लक्ष्य करके उनकी तरफ जाती हैं, उसी प्रकार जो मेरी बुद्धि है या मेरी जो भावनाएं हैं वो हे वरुण देव आपकी ओर आती हैं। परामयंती धीतये गावो न गव्यूतिरनु इच्छन्तिर उरुचक्षसम। उरुचक्षस किसका विशेषण है? वरुण का। तो इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है, किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है, या तो इस तरह से पूछा जा सकता है कि कहाँ पर जाती हैं, क्या जाती है, या किस किसके लिए ये कहा गया है कि मेरी बुद्धि जाती है। इस प्रकार से किसी भी तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है। और अंतिम बात है वरुण देव के संबंध में कि वरुण देव से उत्तम अर्थात सिर के, मध्यम अर्थात कमर के और अधम अर्थात पैर के पाशों से मुक्त करवाने की प्रार्थना की गई है। ये भी वरुण देव से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्टर है, ये परीक्षा में पूछा गया है, तो इसे भी आपको ध्यान रखना है। सभी प्रकार के पाशों से मुक्त करवाने की प्रार्थना कौन से देव से की गई है, तो वो की गई है वरुण देव से। देखिए, इस प्रकार की कल्पना की गई है कि हमारे सिर पर, कमर पर और पैरों में पाश पड़े हुए हैं, हम पाशों से बंधे हुए हैं, बेड़ियों से बंधे हुए हैं, तो वरुण देव से उन तीनों ही उत्तम, मध्यम और अधम पाशों से मुक्त करवाने की प्रार्थना की गई है। उदुत्तमम मुमुग्दीनो विपाशम मध्यमम चरित अबाधमानी जीव से। तो इस प्रकार के स्वरूप वाले वरुण देव हैं। वरुण देव के संबंध में जो जो भी महत्वपूर्ण बातें हैं आप उनको अच्छे से याद रखिए, इनके पर्यायवाचियों को याद रखिए, इनसे संबंधित ऋषि को याद रखिए, तो निश्चित रूप से आपके जो प्रश्न है वरुण सूक्त से संबंधित वो कभी भी गलत नहीं होगा। तो इस प्रकार से संक्षिप्त रूप में यहाँ पर हमने सार रूप में वरुण सूक्त का अध्ययन कर लिया है। जो भी परीक्षोपयोगी बातें हैं जो कि परीक्षा में पूछी जाती हैं, पूछी जाती रही हैं, उन सभी का हमने अध्ययन कर लिया है। तो आशा है आपको ये समझ आया होगा।
तो आज के इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं, लेकिन जाने से पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक करें, अपने मित्रों के साथ इसे अधिक से अधिक शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।